हे गाइस वेलकोमी और तो जैसा कि मैंने आपको टेलीग्राम पे सुबह बताया था कि अब टीओ टीपी मैंडेटरी रहेगा आपको स्मार्ट अपिया लॉगिन करने के लिए तो काफी लोग को इसके नहीं पता लग पा रहे हैं किस तरह से हमें करना है तो आज का वीडियो बिसिकली इसी के ऊपर है कि हाओ टू अक्टिवेट यो टीओ टीपी इन यूर एंजल वन अकाउंट तो देखिए आपके मैंने टेलीग्राम के ऊपर यह लिंक शेर किया हुआ एक इस लिंक को आपको आपको आपन करना है अगर आप टेलीग्राम में नहीं है तो डिस्क्र क्लिक करना है इस लिंक को क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज देखने के लिए मिलेगा स्मार्ट अपियाई ओफ एंजल वन का अब यहां पर आपका जो एंजल का आईडी पास्वर्ट है उससे लॉग इन करना है तो मेरी एक आईडी है CHND5934 और इसका मैं पास्वर यहां पे आएगा तो यहां पे अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास जो रिजिस्टर फोर नंबर है उसके ओपर OTP आ चुका है मैं वो OTP डाल देता हूं यहां पे तो OTP आपको डालना है और OTP डालने के बाद प्रोसीड करना है OTP आपके रिजिस्टर मॉवाइल नंबर पे आएगा उसके बाद आपको यह QR कोड स्कैनर दिखेगा अब आपको इसका क्या करना है अब यहां पे दिखिए आपके दो तरीके पहला तरीका है कि आप यह QR कॉपी करके वहाँ पे एड करें तो यहां पर मैं आप तरीका बता देता हूं किस तरह से करना है इसे देखिए इस पेच के ऊपर जाने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको दिखाता हूं यहां पर देखिए यहां से मोबाइल का काम शुरू है तो मैं यहां पर के नीचे plus का button दिख रहा है। इसी आपको click करना है। और यहां पर scan qr code का आपको option मिलेगा। इसी scan qr code को क्लिक करना है। और आपको screen के ऊपर यहां पर जो आपको QR code दिख रहा है। इसी आपको scan करना है। scan करने के बाद दिखिए, simply आपका angel1.in करके यह idea आपकी add हो गई, so यह simple सा process आदेखिए, अब यहाँ से जब भी आप किसी भी third party application वाला कि किसी भी algo trading app से जब login करते हैं, तो वहाँ पे आपको ID मांगेगा, password मांगेगा और TOTP मांगेगा, वहाँ पे आपको यह TOTP डालना है, जो MPN होता है वो नई डालना है, यह वाला TOTP आपका use होगा, वहाँ पे login करने के लिए, उसके बाद ही आप algo trading यहाँ पे कर पाएंगे, तो smart API को login करने के लिए TOTP mandatory है, आपका 1st of October से, तो यह simple सा process था आपका, यह link बस आपको follow करना है, यहाँ पे वैस steps लिखे भी हुए है, लेकिन अगर आपको steps follow में दिक्कत हो रही है, तो इसके लिए मैंने आपके लिए यहाँ पे वीडियो बनाया है, इस तरह से next वीडियो में लेकिए आऊँगा आपका जिरोधा के TOTP को enable करने का, फिरहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार.